इससे पहले की वीडियो में हम लोग शॉर्ट क्वेश्चंस और लॉन्ग क्वेश्चन 2011 से लेकर 2023 तक के सारे क्वेश्चन देख लिए थे। आज की इस वीडियो में हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे जो कि 2011 से लेकर 2023 तक में आए हुए हैं। तो पहला क्वेश्चन है 1871, 1871 में कौन सी संधि हुई थी? ऑप्शन ए है फ्रैंकफर्ट की संधि, पेरिस की संधि, वियना कांग्रेस या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है फ्रैंकफर्ट की संधि, पहला ऑप्शन सही है। दूसरा क्वेश्चन है 1830 की क्रांति के बाद फ्रांस में किस प्रकार का शासन स्थापित हुआ? ऑप्शन ए है संघीय शासन व्यवस्था, संवैधानिक राजतंत्र या गणराज्य या अधिनायकवाद। तो इसको हम लोगों ने शॉर्ट क्वेश्चन में पढ़ा था, गणराज्य इसका सही जवाब होगा। क्वेश्चन नंबर 3 है जर्मनी के एकीकरण के लिए कौन उत्तरदायी था? Option A count Cavour, option B, B यहाँ पर डी लिखा गया है, बी होगा बिस्मार्क, ऑप्शन सी सी गैरीबाल्टी और मेजनी। तो इसका सही आंसर है बिस्मार्क, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है फ्रैंकफर्ट की संधि, जो कि अभी हम लोगों ने पीछे पढ़ा था, पहला क्वेश्चन नंबर 1 था, फ्रैंकफर्ट की संधि किस वर्ष में हुई थी? अठारह सौ चौंसठ, eighteen sixty four, eighteen sixty six, eighteen seventy या 1871। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी 1871। फ्रैंकफर्ट की संधि 1871 ईस्वी में हुई थी। अगला क्वेश्चन है इटली के एकीकरण में निम्न में से किसका संबंध नहीं है? Option A Bismarck, Mazzini, Cavour या गैरीबाल्टी। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए बिस्मार्क। अगला क्वेश्चन है इटली और जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध निम्न में कौन था? इटली और जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध निम्न में कौन था? इंग्लैंड, रूस, ऑस्ट्रिया या पर्शिया। तो हम लोगों ने शॉर्ट क्वेश्चन में भी और लॉन्ग क्वेश्चन में भी इसके बारे में डिटेल में पढ़ा था कि इटली और जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध ऑस्ट्रिया था। अगला क्वेश्चन है जर्मनी के एकीकरण का प्रमुख वास्तुकार कौन था? तो इसका राइट आंसर है बिस्मार्क, जो कि हम लोगों ने शॉर्ट क्वेश्चन में पढ़ा था। और ये क्वेश्चन अभी हम लोगों ने पीछे देखा था कि फ्रैंकफर्ट की संधि पर हस्ताक्षर कब हुई थी? तो 1871 में, इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन है काउंट काबूर को विक्टर इमैनुएल ने किस पद पर नियुक्त किया था? प्रधानमंत्री, इसका सही आंसर है। या एक वर्ड और आ सकता है, वो वर्ड चांसलर हो सकता है।
अगला क्वेश्चन है, रक्त एवं लौह, रक्त एवं लौह की नीति का अवलंबन किसने किया था? और ये हम लोगों ने लॉन्ग क्वेश्चन में देखा था, इसके बारे में पढ़ा था। तो इसका सही जवाब है बिस्मार्क, ऑप्शन सी बिस्मार्क। रक्त एवं लौह की नीति बिस्मार्क ने अवलंबन किया था। अगला क्वेश्चन है, यूरोप का मरीज, यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है? तो इसका सही जवाब है तुर्की। यूरोप का मरीज तुर्की को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, यंग यूरोप का संस्थापक कौन था? तो इस सवाल को, इसके बारे में हम लोगों ने, यानी मेजनी के बारे में हम लोगों ने शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन दोनों में पढ़ा था। तो इसका सही जवाब है मेजनी। अगला क्वेश्चन है, टीपू सुल्तान शासक थे, यानी टीपू सुल्तान कहाँ के शासक थे? तो टीपू सुल्तान मैसूर के शासक थे। अगला क्वेश्चन है, किस युद्ध के बाद जर्मनी का एकीकरण हुआ? तो इसका सही जवाब है सेडॉन का युद्ध। अगला क्वेश्चन है, पेशे से क्या था? यहाँ पर एक वर्ड छूट गया है, वो है गैरीबाल्टी। तो क्वेश्चन होगा कि गैरीबाल्टी पेशे से क्या था? तो इसके बारे में हम लोगों ने लॉन्ग क्वेश्चन एवं शॉर्ट क्वेश्चन दोनों में देखा था कि गैरीबाल्टी पेशे से नाविक था, यानी नाव चलाने वाला था। अगला क्वेश्चन है, जर्मन राइन राज्य का निर्माण किसने किया था? तो जर्मन राइन राज्य का निर्माण नेपोलियन बोनापार्ट ने किया था। इसका सही जवाब बी है, नेपोलियन बोनापार्ट। सन 1870 में फ्रांस और पर्शिया के बीच युद्ध कहाँ हुआ था? तो इसका सही जवाब है सेडॉन। अगला क्वेश्चन है, इटली के एकीकरण में निम्न में किसने योगदान दिया था? निम्न में यानी इन सब में किसने योगदान दिया था? तो ऑप्शन ए है मेजनी, गैरीबाल्टी, काउंट काबूर या इनमें से सभी। तो ऑप्शन डी सही है, इनमें से सभी। हम मेजनी के बारे में भी, गैरीबाल्टी के बारे में भी एंड काउंट काबूर के बारे में भी लॉन्ग क्वेश्चन में पढ़ चुके हैं और इन तीनों के बारे में क्वेश्चन आया हुआ है प्रीवियस ईयर में। अगला क्वेश्चन है, वियना सम्मेलन हुआ था और क्वेश्चन इसमें शॉर्ट में था कि वियना सम्मेलन की उपलब्धियां बताएं। तो क्वेश्चन है कि वियना सम्मेलन हुआ था, कब हुआ था? तो इसका सही जवाब है 1815, 1815 में। क्वेश्चन नंबर 20, जलवेरियन संबंधित था, यानी ये जलवेरियन किससे संबंधित था? तो इसका सही जवाब है व्यापारियों से। जलवेरियन किससे संबंधित था? व्यापारियों से। अगला क्वेश्चन है एंड लास्ट क्वेश्चन है ये, जिनेवा संधि हुई थी। तो जिनेवा संधि कब हुई थी? ऑप्शन है 1954, 1952, 1950 एंड 1985। तो इसका सही जवाब है 1954, 1954।